आ, देखा जाए तो पिछले बार आपसे सवाल है ये पिछले बार आदित्यपुर में नगर निगम चुनाव हो चुका है है ना? पिछले बार यानी कि कार्यकाल लगभग पूरा हो चुका है अभी देखा जाए तो दूसरा चुनाव होने वाला है। तो आप लोग आप लोग पूरे झारखंड के लिए विरोध कर रहे हैं कि सिर्फ़ मानगो के लिए विरोध कर रहे हैं? Public Action News जनता की आवाज़ में आप सभी को स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे ये लोग जो कि आदिवासी समाज से है और ये लोगों का अपना संगठन है और आजकल का जो माहौल आप देख रहे थे कि बहुत जल्दी यानी कि पूरे झारखंड में चुनाव होने वाला था और चुनाव ने ये लोग अपना इस प्रकार से अपना सरकार को आवाज़ दिया कि चुनाव ही रोक गया। तो हम लोग देखते हैं आगे क्या प्रक्रिया है, हम लोग बात करते हैं। सब बात करने से पहले हम लोग सभी का परिचय ले लेते हैं। सर परिचय थोड़ा दीजिए।
मैं मदन मोहन सोरेन, सामाजिक कार्यकर्ता।
हाँ सर आप ही परिचय दीजिए।
आ, मैं दीपक मुर्मू डिमना ग्राम सभा मझी बाबा।
हम्म, सर आप ही परिचय दीजिए।
मैं कैलाश बिरुआ उलीडीह ग्राम हातुमुंडा।
मैंने परिचय ले लिया है। अभी हम लोग उसे संवाद करेंगे। संवाद इस बात का कि अभी हाल फ़िलहाल में जो चुनाव होने वाला था, कोई आ, कोई पार्षद बनने के लिए तैयारी कर रहा था, कोई ये अध्यक्ष बनने के लिए तैयारी कर रहा था, लेकिन सभी का देखा जाए तो तैयारी पे पानी फिर गया। आज पानी क्यों फिर गया, इस पर हम लोग बात करते हैं। मतलब आप पहले बात कीजिए।
देखिए, ये मानगो नगर निगम में जो चुनाव का सुगबुगाहट और तैयारी चल रहा था, मानगो के साथ साथ झारखंड के कई नगर निकाय का चुनाव होना था और ये झारखंड सरकार की ओर से तैयारी चल रहा था। और झारखंड सरकार जो है ये उनका जो अधिसूचना में है ये two forty three Q one जो भारत का संविधान है, अनुच्छेद two forty three Q one के तहत वो अपना झारखंड नगर पालिका अधिनियम कानून 2011 के तहत जो है ये नगर पालिका का चुनाव जो है वो संपन्न करने का वो प्रयास में लगा हुआ था। हम लोगों का कहना है कि ये जो मानगो नगर निगम ये पूर्वी सिंहभूम जिला के अंतर्गत आता है और पूरा पूर्वी सिंहभूम जिला ही ये अधिसूचित क्षेत्र है, है ना। और अधिसूचित क्षेत्र जो है ये भारत का संविधान भाग 9 धारा 244 के तहत जो है ये पांचवी अनुसूची क्षेत्र के अंतर्गत आता है और यहाँ पर विशेष कानून का प्रावधान है, है ना। जैसे हम लोग जानते हैं कि जो पंचायत चुनाव हुआ था वो पेशा कानून के तहत, और वहाँ जो एकल पद है उनको जो है वो आदिवासियों के लिए, एसटी के लिए उनको रिजर्व किया गया था। हाँ, और वजह क्या है? वजह यही है कि ये शेड्यूल क्षेत्र है और शेड्यूल क्षेत्र में आदिवासियों का प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करने के लिए और उनके संवैधानिक जो हक है, उनके जो अधिकार है, वो किसी भी तरह से जो है कोई नुकसान नहीं पहुँचे, इसके लिए इस तरह का प्रावधान है। तो हमारा कहना है कि मानगो नगर निगम भी ये जिला के अंतर्गत आता है, अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो वैसे परिस्थिति में हमारा ग्रामीण क्षेत्र में विशेष कानून से चुनाव होता है और शहरी क्षेत्र में मैं सामान्य कानून से चुनाव हो रहा है, ये बिल्कुल ये असंवैधानिक है। और ये संविधान का जो अनुसूचित क्षेत्र के जो प्रावधान है उसको कुछ तथ्यों को, कुछ धाराओं को उसको नज़रअंदाज करते हुए, उसको दरकिनार करते हुए सामान्य कानून के तहत यहाँ पर थोपने का बहुत बड़ा एक साजिश चल रहा था, जिसका हम लोग ने जो 12 गांव के संयुक्त ग्रामसभा संघर्ष समिति इन मुद्दों पर लगातार आंदोलन कर रहा है और उनका मांग यही है कि यहाँ जो शहरी क्षेत्र में भी जो हमारे पारंपरिक जो ग्राम सभा है, जो गांव है, उनका अस्तित्व, उनका पहचान जो है अभी भी बरकरार रहे। क्योंकि जो सामान्य कानून है, सामान्य कानून के तहत उसको पूरी तरह से जो भी बचा खुचा है उसको पूरी तरह से उसको समाप्त करने का एक प्रयास चल रहा था, जिसका हम लोगों ने रोकने का काम हम लोग किए हैं। पिछले दिनों झारखंड में जो है ये TAC tribal advisory council मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक बैठक हुआ और इस चुनाव को ही स्थगित करने का एक बहुत ही सकारात्मक पहल हुआ है और हम लोगों को उम्मीद जगा है कि शहरी क्षेत्र में एक जो पेशा के अनुरूप एक मेसा कानून बने और उसी कानून के द्वारा जो है यहाँ भी एक व्यवस्था चले जिसमें ग्राम सभा को भी एक सम्मान मिले, उसका भी संवैधानिक अधिकार मिले, है ना। जैसे पेशा कानून, पेशा कानून आज जो है नियमावली बनने से उसको रोका जा रहा है, यहाँ शहरी क्षेत्र में मेसा कानून बनाना है। तो हमारा मांग है कि मेसा कानून बने और उसी के द्वारा यहाँ एक व्यवस्था बने जिसमें ग्राम सभा को निर्णायक अधिकार मिलेगा, सम्मान मिलेगा।
हम लोग जिस हिसाब से आगे हम लोग सवाल करेंगे आ, आ, देखा जाए तो पिछले बार आपसे सवाल है ये पिछले बार आदित्यपुर में नगर निगम चुनाव हो चुका है है ना? पिछले बार यानी कि कार्यकाल लगभग पूरा हो चुका है अभी देखा जाए तो दूसरा चुनाव होने वाला है। तो आप लोग आप लोग पूरे झारखंड के लिए विरोध कर रहे हैं कि सिर्फ़ मानगो के लिए विरोध कर रहे हैं?
<clears throat> धन्यवाद। देखिए ये अभी तो हम लोग पूरा झारखंड का आ, जो अनुसूचित क्षेत्र है उसके लिए हम लोग विरोध कर रहे हैं। क्योंकि इसके पहले जो आदित्यपुर में हुआ, चकोलिया में हुआ, ये लोग लोग विरोध नहीं किया है ना। इसका वजह या तो हम ये समझें कि अज्ञानता के कारण या नहीं जानते थे। और चूँकि हम लोग अभी मानगो नगर का जो ये गठन हुआ, नगर पालिका नगर निगम का जो गठन हुआ, इसमें इसमें हम लोग विरोध किया और हमारा विरोध के कारण ही शायद आज पूरा झारखंड में जहाँ पे अनुसूचित क्षेत्र में जहाँ नगर पालिका या नगर निगम का गठन हुआ है, चुनाव हो रहा है, उसका विरोध हो रहा है। तो एक तरह से मानगो नगर में या मानगो क्षेत्र के जो ये बारह मौजा के जो संयुक्त ग्राम सभा संघर्ष समिति जो यहाँ का माझी बाबा है, हाथू मुंडा है, ये लोग शेड्यूल क्षेत्र के लोगों को जगाने का काम किया है। और ये हम लोग बहुत हद तक लोग भी अभी समझ चुके हैं कि हम हमारे साथ में क्या हो रहा है। और जहाँ तक नगर निगम का चुनाव का बात है, ये आ, ये आ, देखा जाए कि आपका चौहत्तरवा संविधान जब संशोधन हुआ वो नगर पालिका का हुआ, ठीक है। तिहत्तरवा संविधान संशोधन हुआ वो आ, आपका शेड्यूल एरिया में जो है ना पंचायत का हुआ है ना, पेशा बना। तिहत्तरवा संविधान जब संशोधन हुआ तो पेशा बना। चौहत्तरवा में आपका नगर पालिका का अधिनियम और वो नगर पालिका अधिनियम जो है ना वो 2011 में ये झारखंड सरकार जो बनाया, ये अधिनियम आपका सामान्य क्षेत्र का है, शेड्यूल एरिया के लिए नहीं बना है। शेड्यूल एरिया के लिए ये कानून नहीं बना है, ये सामान्य क्षेत्र के लिए। हमको कोई दिक्कत नहीं, आप जहाँ पे शेड्यूल एरिया नहीं है आप वहाँ पे चुनाव कराइए, हमको उसे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप जहाँ पे शेड्यूल एरिया जाते हो तो वहाँ पे मेसा के तरह ही एक पेशा की तरह एक मेसा आता है। मेसा मतलब municipality extension of schedule area, वो आपको कानून बनाना पड़ेगा। और कानून बनाने का अधिकार और ब, ब, किसको है, इसका हक किसको है? ये पार्लियामेंट को है। आप झारखंड राज्य सरकार जो है ना आपका कानून आप सामान्य क्षेत्र के लिए आप अधिनियम बना सकते हैं, लेकिन जहाँ पे आपका शेड्यूल एरिया का बात आएगा वो आपका अधिकार नहीं है, वो अधिकार है आपका संसद का। और संसद में इस तरह का कोई कानून ही नहीं बना जो शेड्यूल एरिया में म्युनिसिपैलिटी एक्ट या नगर निगम नगर पालिका का गठन हो, इसका कोई संविधान ही नहीं बना है, कानून ही नहीं।
और अभी जिस हिसाब से हम लोग देख रहे हैं कि आप लोग अभी नगर निगम या इस क्षेत्र में बन रहा, आदित्यपुर में भी नगर निगम है, वहाँ का पॉपुलेशन देखा जाए तो आदिवासी लगभग लगभग सौ प्रतिशत में पच्चीस परसेंट है, पचहत्तर परसेंट मतलब गैर जनजाति ये है, तो उसमें कैसे चुनाव नहीं हो सकता है?
जी बिल्कुल, हम यही कहना चाहते हैं कि आज आप पॉपुलेशन यहाँ पे शेड्यूल एरिया में आपका क्या प्लान, संविधान क्या बोलता है कि शेड्यूल एरिया में कोई बाहरी आदमी यहाँ रह नहीं सकता, यहाँ पे व्यवसाय नहीं कर सकता, यहाँ कोई कुछ कर नहीं सकता। और ये जो आपका यहाँ बाहरी पॉपुलेशन आया है, ये तो आपका शेड्यूल एरिया का जो कानून है, C N T act, S P T act, ये कानून का उल्लंघन हुआ है। ये तो, ये तो नाजायज़ तरीका से यहाँ पे बसा हुआ है। और क्या जो नाजायज़ तरीका से लोग बसा हुआ है और जो यहाँ का जो मूल आदिवासी, अ, मूलवासी है, क्या उनके ऊपर में या वो जो बाहरी लोग हैं उसको वो क्या उनको पावर दिया जाएगा क्या? और ये, ये, ये जो
दोनों हाथ खिलाइए, दोनों इसको छोड़ दीजिए, दोनों हाथ आप, दोनों हाथ आप खिलाइए ना नीचे रहे।
हाँ हाँ, ये, ये जो है, आ, ये जो है इसीलिए उनको ब-, आ, हम समझते हैं कि ये वो, ब-, कहीं ना कहीं से ये जो बाहर का लोग जो आया है उसको एक संवैधानिक अधिकार देने का <clears throat> ये लोग असंवैधानिक अधिकार देने का ये लोग काम कर रहा है और इसको हम लोग रोकने का काम कर रहे हैं। क्योंकि ये कहीं से भी मान लीजिए आप ये पॉपुलेशन का आप एक को आधार बनाते हैं, आज, अ, अ, पॉपुलेशन, अ, अ, आज हम अगर माइनॉरिटी हो जाते हैं तो क्या आप इसको डिशेड्यूल करिएगा? कल के दिन में अगर जनरल अगर यहाँ में माइनॉरिटी आ जाता है और यहाँ आदिवासी समुदाय होता है, क्या, क्या आप उसको क्या आप शेड्यूल एरिया घोषित कीजिएगा? नहीं, संविधान तो वो नहीं बताता है। बताता है ये कि आप जि-, अगर शेड्यूल एरिया में अगर कोई एक भी आदिवासी है तो वहाँ का 100% जो है ना उसका आरक्षण दिया जाएगा। और यहाँ कहीं ना कहीं से यहाँ पे, अ, संवैधानिक का ये, अ, मतलब उल्लंघन हो रहा है और हम लोग, अ, उसी, अ, के तहत हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं और इसीलिए हम लोग इस चुनाव को विरोध कर रहे हैं। अगर आपको चुनाव ही करना है, चुनाव ही कराना है तो आप कानून बनाइए, कानून बनाइए और कानून के तहत आप का, काम कीजिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
मतलब अभी जो चुनाव हो रहा था ये बिल्कुल असंवैधानिक था।
बिल्कुल एकदम असंवैधानिक है, क्योंकि यहाँ पार्लियामेंट में ऐसा कोई कानून, ऐसा कोई संविधान ही नहीं बना है जो शेड्यूल एरिया में नगर पालिका का, अ, ब-, गठन किया जाए। आप, आपने देखा हम लोग अभी पे-, तीन टर्म में, ये तीन चरण में पंचायत चुनाव हुआ। पंचायत चुनाव तो अभी पहले भी होना चाहिए था ना, तो वो क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उसमें पैसा नहीं था, पैसा नहीं था। पैसा जब बना तो यहाँ चुनाव बना, चुनाव हुआ। उसी तरह अगर आप ठीक है, न, अ, शेड्यूल क्षेत्र में नगर का भी विस्तारीकरण होता है, शहरी का भी विस्तारीकरण होता है, लेकिन वो तो पहले अ, अ, अनुसूचित लोगों का ही था, आदिवासी लोगों का था। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि शहर बन गया तो आदिवासी विलुप्त हो गया और उसके पर जो, जो, अ, बाहर से आए हुए लोग उस पर डंडा चलाएगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। या किसी आईएएस को आप अधिकार दे देंगे। तो हम लोग चाहते हैं कि आप हमेशा कानून लेके आइए, पार्लियामेंट में बनाइए कानून और उस कानून के आधार पर ही आप इसका चुनाव करिए।
मेसा कानून कौन सा राज्य में इम्प्लीमेंट है, थोड़ा ये भी बता दीजिए।
कहीं नहीं है, कहीं नहीं है यहाँ कोई भी राज्य में। यही तो हम बोल रहे हैं, आप डाउन टू अर्थ में जाइए, मेसा किसने गिराया है, इसमें आपको पता चलेगा कि भारत देश में सात राज्य में जहां अनुसूचित राज्य है और टोटल कुल एक, एक सौ इक्यासी आपका नगर पालिका नगर निगम अवैध तरीका से यहाँ पे संचालन हो रहा है। और ये झारखंड में करीबन उनचालीस उनचालीस नगर पालिका नगर निगम का गठन, और ये अभी दो अभी नया जुड़ा है आपका ये मानगो नगर और जुगसलाई नगर पालिका। क्योंकि अब सवाल ये है कि लोग अगर विरोध नहीं करता तो हम भी विरोध नहीं करें क्या? ऐसा तो होता नहीं है। आज देखिए, आज नतीजा ये है कि आज हमने विरोध किया तो पूरा झारखंड के लोग, आदिवासी लोग जागने का काम किया,
आई मोबाइल आई कॉन्टेक्ट मोबाइल में डालिए।
जागने का काम किया।
अभी अभी जिस हिसाब से लोग बोल रहे हैं कि ये विरोध यानी कि आप लोग टीएससी ये का जो भी हुआ है ये कुछ दिन के लिए टला है, लेकिन चुनाव तो होगा ही।
चुनाव होगा, राज्य सरकार ने उसको उसको भेजा है आ, उसको नियम कानून बनाने के लिए। देखते हैं अभी क्या होता है। और हम बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे हमारे टीएस, हमारे माननीय मुख्यमंत्री और टीएससी के जितने भी सदस्यगण हैं, जो हमारी आदिवासी के जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए ये बात को टीएससी में रखा। और टीएससी के हमारे जितने भी हमारे सदस्यगण हैं, हमारे ट्राइबल आदिवासी विधायकगण हैं, उन्होंने हमारे आदिवासी समुदायों का जन भावनाओं को ध्यान में रखा और इसको वो विचार में लाया और विचार में लाया और उनको जो है ना तत्काल जो है ना इसको रद्द करने का काम किया। और आने वाला दिन हमें लगता है कि इस मामले में निश्चित रूप से ये कानून बनेगा और कानून बन के आएगा। और हमारे जितने भी टीएससी के सदस्यगण इनका हमारी जन भावनाओं का आकलन करेंगे, ध्यान में रखेंगे और सभी समुदायों का ये ध्यान में रख के उसका एक नियम नीति बनाएंगे। और हमारे इस शहरी क्षेत्र में, जैसा देहात क्षेत्र में हमारे भागीदारी को सुनिश्चित किया गया है, वैसे ही शहरी क्षेत्र में हमारे भागीदारी को सुनिश्चित करेंगे, ये हमारा उम्मीद है।
मतलब आप लोग अभी जैसे टीएस मतलब अभी नगर निगम का चुनाव हो रहा, ये आप लोग पूरा असंवैधानिक बता रहे हैं। अगर यहाँ मेसा कानून लागू हो जाता है, मेसा कानून के तहत अगर चुनाव होगा तो आप लोग कराने देंगे?
जी बिल्कुल, मेसा कानून आए कराए।
मेसा कानून में आप लोगों को क्या मतलब क्या आप लोगों का योगदान रहेगा, चाहे आप लोगों के लिए कौन सा सीट रिजर्व रहेगा, फिर चाहे क्या लाभ होगा आप लोगों को, आदिवासी समाज को क्या फायदा होगा इसमें से?
इसमें आपने पैसा देखे ना, पंचायत चुनाव तो, तो आप देख ही रहे हैं, शेड्यूल एरिया में किसका भागीदारी है। इसके लिए हमारे ओबीसी, हमारे कुर्मी भाई लोगों ने भी इसका रिट दायर किया था और उसमें शुरू से लेकर अंत तक उसको खारिज किया गया है।
ये इस बोल के कि जहाँ पे अगर मान लीजिए शेड्यूल एरिया में अगर जिस गांव में जिस क्षेत्र में अगर एक भी आदिवासी है और उस क्षेत्र में अगर मुखिया का चुनाव होता है तो वो शत प्रतिशत जो है ना उसी को ही उसका आरक्षण मिलेगा। वैसे ही यहाँ पे होगा, वैसे ही यहाँ पे होगा। और मान लीजिए यहाँ शहरीकरण होगा और बाहरी लोग यहाँ पे बसे हुए, गैर जनजाति यहाँ पे बसे हुए हैं, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि यहाँ पे यहाँ का जो मूलवासी है, आदिवासी है, उसको आप माने नेस्ता नाबूद कर देंगे। ऐसा तो होता नहीं है, कानून की ये बात है नहीं, क्योंकि ये तो आपका शेड्यूल क्षेत्र ही था। शेड्यूल क्षेत्र में आप जब आए हैं तो आप उसके अधीन रहिए ना, शासन मेरे हाथ में रहेगा। अभी जैसा पंचायत में है शासन मेरे हाथ में है, वैसे ही मेसा में भी, नगर में भी मेरे ही होगा। यहाँ पे अगर नाली भी साफ होगा तो मेरा मेरा अनुशंसा से होगा। यहाँ पे कोई भी विकास होगा तो मेरा अनुशंसा से होगा, ना कि यहाँ पे कोई बाहर से आया हुआ आईएएस अफसर या आईएएस अधिकारी के हाथों होगा। हम ये कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे।
आ, देखा जाए तो पिछले यानी कि आदित्यपुर में जो हुआ चुनाव हुआ उसको आ, मतलब असंवैधानिक मानते हो आप लोग?
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि आपने यहाँ पे दो टर्म, यहाँ पे तीन टर्म हम लोग देख रहे हैं आपका पंचायत चुनाव, और यहाँ पे जितने भी नगर पालिका का जो यहाँ पे गठन हुआ और चुनाव हुआ उसका क्या नतीजा है, कितने लोगों का यहाँ पे विकास हुआ है। सब तो ये कहीं ना कहीं से बंदरबाट का ये ये है। इसलिए हम लोग चाहते हैं कि यहाँ पे ग्राम सभा को यहाँ पावर दिया जाए, उनको व्यवस्था दिया जाए और देखिए विकास क्या होता है।
एक बात है और एक आप अपने ये अंतिम शब्दों में यानी कि समाज हो चाहे हमारे जितने भी जनता देख रहे हैं इस हमारे न्यूज़ को, इसको आप अंतिम शब्दों में एक अपना संदेश दे दीजिए।
संदेश मैं यही दूंगा, सभी आदिवासी समुदाय जितने भी हमारे पारंपरिक स्वशासन व्यवस्था के अगुवागण से यही हमारा गुजारिश है कि हम लोग एकजुट होकर ये असंवैधानिक जो काम हो रहा इसका निरंतर विरोध किया जाए, इसको रोका जाए, ताकि हमारे अनुरूप कोई ऐसा संविधान बने, ऐसा कोई कानून बने, ऐसा कोई नियम नीति बने जो हमारा इस क्षेत्र में, हमारा शेड्यूल क्षेत्र में हमारा स्वशासन, हमारा व्यवस्था, हमारा पारंपरिक, हमारा कल्चर, हमारा संस्कृति बचा रहे और जिसके जिसके लिए हम जाने जाते हैं। हाँ, और इसके लिए हम सभी आ, हमारे माझी बाबा, पारगाना बाबा, मानकी मुंडा और जितने भी हमारे पहाड़ा राजा सब है, हमारे जितने भी, उनसे मैं आह्वान करूंगा कि आप आइए और इस असंवैधानिक काम को और क्रियाकलाप को रोका जाए सरकार का। ये यही हमारा संदेश है।
हम लोग हम लोगों ने आज इन लोगों से संवाद किया, इन लोगों ने प्रतिक्रिया यानी कि विरोध किया और विरोध करने के बाद देखा जाए तो अनंत में तैयारी भी हो चुका था, तैयारी लोग कर रहे थे, लेकिन इन लोगों का विरोध मसाल जुलूस के साथ जिस हिसाब से ये लोग किया, ये लोगों का काम कर गया, सरकार इस पर बैकफुट पे चला गया। सरकार का आगे का रणनीति क्या होगा ये हम लोग आगे में देखेंगे। उम्मीद करेंगे कि ये आदिवासी समाज ही नहीं, ये पूरे सभी समाज के लिए एक मैसेज है कि अगर इस क्षेत्र में कौन सा कानून लागू है उसको पहले देखना होगा कि असंवैधानिक काम तो नहीं हो रहा। इसको हम लोग समझते हुए ये कुछ को हम लोग समझेंगे और कोशिश करेंगे कि ये कौन सा एरिया है, कौन सा कानून यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो रहा है, कि हम लोग असंवैधानिक कार्य कोई भी कार्य हम लोग कर नहीं कर सकते हैं। कानून हमारा, ये संविधान हमारा देश इससे चलता है, जो कि पुनः हम लोग हमारे ओर से Public Action News जनता की आवाज़ में और हम सभी यहाँ जो आप लोगों के साथ संवाद किए, हम सभी को ओर से सभी को जोहार, धन्यवाद। जोहार।
जोहार।
चलो।
Snow Music Studio.